हमिर्पु शहर वासियों के लिए राहत भरी खबर है अब टेक्स भरने के लिए लोगों को जल्द आनलाइन पेमेंट जमा करवाने की सुभिधा मिलेगी इसके लिए नगरपरिशत जल्द शहर में जी आईस मैपिंग करेगी इस तरह नगरपरिशत हमिर्पु की बैप पर बैंक का लिंक भी चूट जाएगा इस लिंक को ओपन करते ही लोग अपना हाउस टेक्स वाप रेंट टाउन हॉल का किराया वह तह बाजारी सहीत पूरी पेमेंट्स को ऑनलाइन भी जमा करवा सकेंगे इससे एक और जहां पारदर्शिता बढ़ेगी वहीं दूसरी और लोगों को नगर परिशित के आफिस जाने के जंजर से भी चुटकारा मिल जाएगा नगर परिशित हमीरपो की ईयो बिनोत कुमार ने इसकी पूश्टी की उन्होंने कहा कि इस सुबधा को लागू करने के लिए अभी सर्वे किया जाना बागी है इस प्रपोजल पर कमेट की मुहर लगाने के बाद ही इसे प्रभावी ठंक से लागू करने के लिए सर्वे किया जाएगा उनने कहा कि जी आइस मैपिंग कर नेया सौफ्टवेर तियार किया जाएगा साथी डोर टोर जाकर शहरवासियों का अकाउंट भी बनाया जाएगा लिहाजा इस सुबधा की शुरू होने से सहरवासियों को काफी सुबधा मिले की बता दें कि इस वर्ष नगरपईशित हमीरपूर के खजाने में एक करोड दस लाक रुपी जमा हुए हैं नगरपईशित के कारेले में हर महा टेक्स जमा करवाने की बारी भी उमड जाती है हर कोई अपना हाउस टेक शुबधा सुरू होने से शहरवासियों को काफी लाब मिलेगा अब शहरवासिय नगरपईशित की बैप साइट पर घर बैटे अपने टेक्स को ऑनलाइन जमा करवा सकेंगे नगरपरशित हमिरपर की सीमा के भीतर पालका ने विचार किया था पहले भी एक बैठक में जिसमें G.I.S. सर्वे इनके घर घर जाके नेट के मादिम से एक सर्वे किया जाएगा जिससे जितने वी गरी करके मर्दाता नगरपरशित सीमा के भीतर हैं या नए घर बन रहे हैं या कुछ कोई घर जो खूट गये हैं जिसके गरी कर नहीं हो पाता नहीं और तो उसके लिए जो है नगरपरश्द की अनुमती से एक सर्वे किया जाएगा जिसको GIS होस्टेक सर्वे के नाम से भी कहा जाता है और सरकार के भी इसमें दिशा नर्देश हैं कि निक्ट में जल्दी से ये सर्वे किया जाए इस सर्वे के होने से जो है नगर परशद को जो है काफी आमदनी होगी इससे जो आज हम ग्रीकर के रूप में लगभग सवा क्रोड के रूप में हमारा ग्रीकर आज आ रहा है जो कि गत बस हमारा मार्च 2017 तक आया था तो अगर हमारा जिये सर्वे पूरण हो जाता है तो इसके बाद जो है लगभग हमारा 35 तीस से 40 लाक रुपे जो बढ़ातरी होगी ऐसा हमें अनुमान है और इससे लोगों को भी एक फाइदा रहेगा जब जिये सर्वे हो जाएगा तो इसके लिए एक कंप्यूटर में सौप्टवे रित्यार किये जाएगा जिससे कोई भी ग्रीकर दाता या कोई भी हमिर्पर का बासी जो है घर बैठे जो है अपने ग्रीकर की अदाएगी ऑनलाइन पेमेंट कर सकता है और घर बैठे ही वो अपने खाते का अबलोकन कर सकता है कि उसका कितना ग्रीकर बकाया है कितना देना है और वो ये सूचना घर से दे सकता है कि उसका घर खाली है या कोई क्राइदार आ गया है तो वो उसके लिए फाइदा होगा और नगरपरशद को भी इससे काफी फाइदा होगा इसमें ये है कि नगरपरशद की वेबसाइट तो पहले से ही त्यार है पर एक सौफट्वेर त्यार किया जाएगा जिसको नगरपरशद की वेबसाइट से लिंक दिया जाएगा और एक बैंक के मादयम से बैंक से जोड़ा जाएगा तो अगर लोग घर बैठे ही कोई कर दो जदे ग रड़ देंगी